यह तस्विर हम दोबारा आपको फ्लाई ओवर के उपर से दिखा रहे हैं डोगरा चोग उपर और यहाँ पर इस गाड़ी को यह जो अभी थोड़ी दिर पहले एक्सिजेंट हुआ था एक आर्मी की गाड़ी टकर मारके इस गाड़ी को चली गई थी और गाड़ी यहाँ पर डिवाइडर के उपर चड़ गई और अब इसको क्रेंड से निकाला जा रहा है क्रेंड लगाई गई है इस तरफ अगर आप देखेंगे इस तरफ हमारे यहाँ पर दिखाएं कैमरा पर सना आपको यहाँ पर पूरी तरह से गाड़ीयां जो हैं रोकी गई हैं जाम लग गय जा रहा है यह देखें गाड़ी उठाई गई है उठाई गई है और यह यह गाड़ी जो है वो यहाँ पर निकाली जारी यह गाड़ी गाड़ी निकाल दी गई है आखिरकार यह गाड़ी जो है वो निकल गई है कि मैं एक बर फिर से आपको बता दूँ यह एक्सिडेंट हुआ है फ्लाई ओवर के उपर बिक्रम चोक से थोड़ा सा पहले डोगरा चोक बिल्कुल उपर फ्लाई ओवर जो है वहाँ पर यह गाड़ी देखें यहाँ पर य यहाँ पर निकाली गई है क्योंकि यह जो इन लोगों ने बताया कि आर्मी की गाड़ी जो थी वो टकर मार गई और टकर मारने से गाड़ी पूरी तरह से घूम गई और घूमने के बाद यह डिवाइडर के ओपर चड़ गई और अब यह देखें यह देखें यह देखें गाड़ी पूरी तरह से इसका ये देखें आप काफी हद तक डैमेज हो है वो यहां पर गाड़ी को हो रहा है लेकिन गाड़ी निकालना जरूरी है ये हमारे ट्रैफिक पॉलीस के जवान हमारे जमो किश्मिर पॉलीस के जवान लगे हुए हैं काम पे और पूरी तरह से हेल्प कर रहे हैं किसी तरह से ये गाड़ी जो है वो निकले और ये ये देखें ये ओओ ये देखें गाड़ी आखिर कार जो गाड़ी है वो निकाल दी गई है और इस क्रेन की मदद से गाड़ी निकाल ली है और जमो किश्मिर पॉलीस के जवान और ट्रैफिक पुलीस के जवानों ने धक्के मार कर क्योंकि इसमें ताकत की जरूरत जरूरत पड़ी और टायर देखें याप पूरी तरह से पंचर हो गया गाड़ी का टायर और ये गाड़ी आखिरकार यहां से निकाल दी गई है और अब ये गाड़ी जो है वापिस वोक्षाप के जाएगी इसकी जो डैमेज हुआ है और ये कच्छी खबर है कि गाड़ी जो है वो यहां से निकाल दी गई और ये तस्वीरे हम आपको बताएं विक्रम चोक से खोड़ा सा पहले डोगरा चोक से दिखा रहे हैं फ्लाइब ओवर के उपर से और गाड़ी निकाल दी गई है जाम जो लगा हुआ था अब जे जाम जो है यहां से हटा दिया गया है और गाड़ियां जो है वापी से रिटान के चल रही है और क्रेन की मदद से गाड़ी निकाली गई बाकी अब देख रहे हैं दैनिक शेट समचार मुझे और मेरे साहियोगी अरुन डोगरा को दें जाज़ाद नाश्रा